नमस्कार, मेरा नाम है शुभम गुप्ता और आप देखना शुरू कर चुके हैं Janhit Times. आज हम बात करने वाले हैं ऐसे प्यार की जिसमें जब लड़की के घर वालों ने शादी से इनकार कर दिया तो लड़के ने वो किया जिससे पूरे hyderabad में इस प्रेम कहानी की चर्चा होने लगी। आपको बता दें, ये कहानी बिल्कुल ही फिल्मी है। युवक ने एक कार्यक्रम में युवती को देखा और एक नज़र में प्यार हो गया। युवती के घर वालों ने शादी से इनकार कर दिया तो युवक ने युवती के घर के पास ही घर बनाया और उस घर पर नज़र रखने लगा। लेकिन जब युवती के घर वालों ने इसकी शादी किसी और से तय कर दी तो युवक ने फिल्मी स्टाइल में युवती की सगाई से कुछ घंटे पहले उसके घर में घुसकर उसका अपहरण कर लिया। इस दौरान प्रेमी लगभग सौ लोगों को अपने साथ लेकर आया और चारों तरफ से घर को घेरा, तोड़फोड़ की और युवती को उठाकर ले गया। हालांकि फजीहत के बाद पुलिस ने लगभग आठ घंटे के बाद युवती को बरामद भी कर लिया, लेकिन युवक अभी भी फरार है। कारों और ट्रक के काफिले में आए बदमाशों के पास हथियार थे। वे डेंटल हाउस सर्जन के दो मंजिला आवास के पास पहुंचे और घर को चारों तरफ से घेर लिया। कुछ गुंडे अंदर घुसे और 30 मिनट तक बर्बरता करते रहे। उन्होंने घर में मौजूद लोगों को जमकर पीटा। इस दौरान युवती के पिता समेत पांच लोगों को गंभीर चोटें आई हैं। इस भयानक घटना के दौरान पड़ोसियों ने बार-बार एसओएस पर कॉल की। पुलिस से कई बार मदद मांगने के बावजूद पुलिस नहीं पहुंची। डकैतों ने पहचान छिपाने के लिए सीसीटीवी कैमरे को तोड़ दिए। घर में रखे कंप्यूटर, डेटा सॉफ्टवेयर सब तहस-नहस कर दिए। फर्नीचर तोड़ डाले और संपत्ति को भारी नुकसान पहुंचाया। युवती की फिल्मी स्टाइल में किडनैपिंग का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। पुलिस तक सूचना पहुंची। इतनी बड़ी घटना से पुलिस के हाथ पांव फूल गए। युवती वैशाली की खोज शुरू हुई। लगभग आठ घंटे की भीषण खोज के बाद देर रात शहर के बाहरी इलाके से युवती को बरामद कर लिया गया। बताया जा रहा है कि नवीन रेड्डी महंगे बेवरेज आउटलेट mr. tea का मालिक है। वह वैशाली को प्यार करता था। जब उसे पता चला कि उसकी सगाई हो रही है तो उसने किडनैपिंग की योजना बनाई। नवीन रेड्डी ने वैशाली को ऊपरी मंजिल के कमरे से सीढ़ियों से नीचे खींच लिया और उसे एक कार में ले गया। पुलिस ने देर रात के ऑपरेशन में उसका पता लगाया और आठ डकैतों को गिरफ्तार भी कर लिया। मुख्य आरोपी नवीन अभी भी फरार है। युवती के पिता दामोदर रेड्डी ने कहा कि मेरी बेटी की सगाई दोपहर में होनी थी, लेकिन उसका अपहरण कर लिया गया और सुबह साढ़े ग्यारह बजे एक कार में ले जाया गया। सिर पर लोहे की रॉड से वार किए जाने के बाद मैं होश खो बैठा। जब तक मुझे होश आया वैशाली गायब थी। परिवार के कई सदस्यों पर भी हमला किया गया है। निवासियों ने आरोप लगाया है कि पुलिस ने उनकी कॉल का जवाब नहीं दिया और इससे भीड़ का मनोबल बढ़ा। वैशाली के परिवार ने कहा कि उनकी बेटी नवीन से कुछ महीने पहले एक स्थानीय बैडमिंटन टूर्नामेंट में मिली थी। बाद में नवीन ने वैशाली के माता-पिता को उससे शादी करने की इच्छा जताई थी। उन्होंने बताया कि जब मैं अपनी बेटी की राय मांगी तो उसने प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया। जल्द ही नवीन ने राजनीतिक नेताओं के माध्यम से दबाव बनाना शुरू कर दिया, लेकिन हमने साफ कहा कि हमें कोई दिलचस्पी नहीं है। इससे नाराज होकर नवीन ने उनके आवास के पास निर्माण कार्य शुरू कर दिया और उसका पीछा करने लगा और परेशान करना शुरू कर दिया। वैशाली के पिता ने एक आपराधिक मामला दर्ज किया है, लेकिन कई बार याद दिलाने के बावजूद पुलिस ने चार्जशीट तक दायर नहीं की। आपको क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले को लेकर के हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार, जय हिंद।